ये है POCO F4 और इसके लिए अभी जस्ट अपडेट आया था एक दो दिन पहले, जो कि हमारा 14.0.5 का लेटेस्ट अपडेट था। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके Battery Backup, चार्जिंग और बाकी ड्रेन के बारे में कि क्या कुछ किस तरीके से देखने को मिलता है। क्योंकि इस डिवाइस के लिए जब से भाई MIUI 14 का अपडेट आया ना, बैटरी ड्रॉप काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है और हीटिंग इशू भी ज़्यादा है। तो आज हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बैटरी के बारे में बात करने वाले हैं और फीचर्स क्या था उसका वीडियो मैंने पहले ही दे दिया है। और एक फाइनल full review आएगा लॉन्ग टेस्टिंग के बाद, जहाँ पे मैं इस, इसका एक दो बार और बैटरी टेस्टिंग कर लूँगा बिहाइंड द सीन और फाइनल कंक्लूजन दूंगा कि अपडेट करने लायक है या नहीं और पिछले वाले अपडेट से बेटर होगा या नहीं। तो चलिए आज की Battery Charging Test को शुरू करते हैं। और अभी आपको यहाँ पे वन परसेंट बैटरी दिखाई दे रहा होगा, जो कि कुछ ही सेकेंड के बाद ये ऑफ भी हो जाएगा, तो थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं। तो भाई यहाँ पे टाइमिंग शुरू हो चुका है काउंट, जो कि अब ऑफ होने का है। तो बस ये ऑफ होने वाला है, सेटअप बना लेता हूँ मैं। तो यहाँ पे सेट कर लिया है और ये इसके साथ डिफॉल्ट आने वाला चार्जर जो कि 67 वाट का है। और अभी गर्मी का टाइम है तो भाई अभी के टाइम पे चार्जिंग काफ़ी ज़्यादा स्लो होता है, साथ साथ बैटरी ड्रेन थोड़ा फास्ट हो जाता है, हीटिंग भी थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल रहा है। बट मैं कोशिश करूँगा कि फ़ोन कूल रहे और उसके बाद मैं चार्जिंग यहाँ पे कंप्लीट करता चलूँ और साथ साथ मैं हो सके तो टेम्परेचर भी दिखा पाऊँगा। शायद मेरा भाई गन का बैटरी ख़त्म है क्या, देख लेता हूँ। तो बस यहाँ पे मैं इसे प्लग इन करने वाला हूँ। और कूल रखने के लिए मैंने कोई एसी वगैरह चलाया नहीं है क्योंकि मेरे पास है नहीं, तो मैंने यहाँ पे फ़ैन वगैरह चालू कर रखा है, तो उसी के हिसाब से ये कूल रहेगा। तो अभी आप देख सकते हो जीरो परसेंट शो हो रहा है। तो जैसे ये पाँच दस परसेंट होता है मैं इसे ऑन कर दूंगा और डेली लाइफ में जैसे फ़ोन को डेली चार्ज करते सेम उसी तरीके से बताऊंगा। और लास्ट टाइम का जो अपडेट था 14.0.4 उससे भी कंपेयर करेंगे बैटरी के मामले में कि कितना डिफरेंट हमें देखने को मिलता है। और वीडियो अच्छा लगता है इसी तरह का डिटेल वीडियो एवरी टाइम आपको चाहिए हर एक अपडेट से रिलेटेड, तो यार वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करें, क्योंकि आजकल आप लोग शेयर नहीं कर रहे तो व्यूज कम आ रहे हैं। प्लीज़ शेयर कर देना ताकि ऐसी वीडियो मिले। यहाँ पे हमारा फ़ोन है जो चार्ज में डाले हुए फाइव मिनट हो चुका है और बैटरी यहाँ पे फोर्टीन परसेंट हो चुका है। और टेम्परेचर की बात करें तो सरफेस का जो टेम्परेचर है वो है थर्टी फोर, फ़ोन का जो टेम्परेचर है वो है थर्टी सेवन, इंक्रीज हो रहा है। और यहाँ पे हमारा है जो थर्टी फोर। और चार्जर की अगर हम बात करते हैं तो वो हमें देखने को मिलता है थर्टी फोर के आसपास। अब हम अपने फ़ोन को है जो कर लेते हैं ऑन। पहले तो इसने दो मिनट लगा दिया परसेंटेज ही शो करने में, उसके बाद एक क्विक चार्ज तो अभी एक्सेस कर रहा है, बट देखते हैं कि भाई गर्मी का टाइम है तो गर्म होकर फिर स्लो चार्जिंग ना कर दे, क्योंकि जब भी फ़ोन ऑन रहता है ना तो ऐसे में स्लो चार्जिंग थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है गर्मी के टाइम पे या फ़ोन हीट होता है जब, लेकिन ऑफ कंडीशन में ये काफ़ी हद तक रिड्यूस देखने को मिलता है। बट हम यहाँ पर रियल लाइफ टेस्टिंग करने वाले हैं, क्योंकि हर कोई तो भाई एसी में जाके फ़ोन को चार्ज में डालने वाला है नहीं, सब कुछ नॉर्मल ही होगा, या तो फ़ैन या कूलर या फिर समटाइम वो भी नहीं, तो सेम उसी तरीके से यहाँ पे हम करेंगे। तो यहाँ पे भाई पंद्रह मिनट कंप्लीट हो चुका है, टेम्परेचर चेकिंग फिर से कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है थर्टी फोर फ़ोन का जो टेम्परेचर है, वो है 38 है और यहाँ पे हमें देखने को मिलता है 35 और साथ ही साथ हमारा चार्जर 37, यानी थोड़ा बहुत हुआ है और ये फ़िलहाल कूल के कंडीशन में ये हमें देखने को मिलता है। वहीं पर हम बैटरी की बात करते हैं तो हमें देखने को मिलता है 37%। तो देखते हैं फाइनल कब तक होता है। तो अभी यहाँ पे अगर हम अपने बैटरी परसेंटेज की बात करें तो वो है 73 और टाइमिंग यहाँ पे हो चुका है 30 मिनट प्लस। और अगर टेम्परेचर हम चेकआउट करते हैं तो यहाँ पे हमें टेम्परेचर नॉर्मल देखने को मिलता है 33 और फ़ोन का जो टेम्परेचर है वो है यहाँ पे 38 और दूसरा फ़ोन जहाँ पे टाइमर चल रहा है 35 और चार्जर के अगर टेम्परेचर की बात करें तो वह है 39, यानी अभी तक 40 गया नहीं है, पर देखते हैं कि कितना तक है जो ये जाता है। और चार्जिंग अभी आपको क्या लग रहा है, सही चल रही है या नहीं, और कितना मिनट लगेगा गेस करके ज़रूर बताना। और वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और कंप्लीट वॉच करने के बाद शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ। तो भाई यहाँ पे पूरा का पूरा चार्ज हो चुका है 0 से 100% और टेम्परेचर भी हमारा जो जा रहा था 39 तक वो रिड्यूस होके 35 हो चुका था, अभी ये 34 हो चुका है। तो यहाँ पे टेम्परेचर हमारा 40 क्रॉस नहीं किया है, लेकिन वहीं पे अगर आपका टेम्परेचर 40 प्लस जाता है, 50 जाता है तो आपको चार्जिंग और ज़्यादा स्लो देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे हमारा जो फ़ोन है वो 100% चार्ज हो गया है ओनली ऑन 55 मिनट के अंदर। और लास्ट टाइम का जो अपडेट था 14.0.4 उसमें 1 आवर 6 मिनट का है जो टाइम लगा था, जो कि उसके कंपेरिजन में ये वाला अपडेट काफ़ी बेटर है और यहाँ पे चार्जिंग टाइम रिड्यूस हुआ है। लेकिन ज़रूरी नहीं कि मैंने यहाँ पे आपको इतना टाइम दिखाया तो सेम आपको भी इतना देखने को मिले, आपका में भी और कम हो सकता है अगर आप एसी में रहते हो और वहाँ पे चार्ज करते हो तो। अगर आप भाई नॉर्मल और जहाँ पे हीट वगैरह है वहाँ चार्ज करते हो तो ये टाइम और ज़्यादा एक्सपेंड हो सकता है। और मे बी आपका फ़ोन हीट हो ऐसे में आप चार्जिंग डालते हो ना तो आपका 1.5 से 2 घंटे तक भी जो जा सकता है, क्योंकि सब कुछ यहाँ पे हो रहा है गर्मी की वजह से। तो यहाँ पे अगर नॉर्मल रख के करोगे तो भाई चार्जिंग स्पीड काफ़ी सही देखने को मिल जाती है। लेकिन इसके अलावा हम बात करते हैं बैटरी ड्रॉप की, जो कि आजकल 4-5% हमें कॉमन देखने को मिला था POCO F4 के लिए, लेकिन इस अपडेट के बाद ये चीज़ है जो यहाँ पे फिक्स हुई है। यहाँ पे आप देखो टाइमिंग आपको दिखाई देता है 12:32 AM और बैटरी यहाँ पे 30, और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये 27 आता है, यानी ओनली ऑन यहाँ पे कितना कह सकते हैं हम तो 3% का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि कहूँगा मैं ठीक है। बट सेकेंड डे का चेक करते हैं तो यहाँ पे आप देखो ये है हमारा 83 और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है 80, तो फिर से यहाँ पे 3% का हुआ है। तो इस बार टाइमिंग पूरा फुल नाइट है, क्योंकि आप देखो यहाँ पे 11 PM है और यहाँ पे भाई हमें 5:46 AM देखने को मिलता है, जबकि वो उस बार थोड़ा कम था। लेकिन दोनों में 3% का बैटरी ड्रॉप है और पहले जो 4 से 5% आता था उससे तो ये काफ़ी हद तक इम्प्रूव्ड हुआ है, बट और थोड़ा कम हो जाए तो और ज़्यादा है जो यहाँ पे बेटर रहेगा। और वहीं पे परफॉर्मेंस तो भाई मैं आपको फाइनल वीडियो में बताऊंगा, लेकिन स्टार्टिंग में मैंने आपको दिखाया था ना कि इंप्रूवमेंट हुआ है। लेकिन बात करते हैं स्क्रीन ऑन टाइमिंग की, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो सिक्योरिटी ऐप से स्क्रीन ऑन टाइमिंग का फीचर्स तो अब रिमूव कर दिया गया है, बट मैंने एक अदर एप्लीकेशन का हेल्प लिया है जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि वो परफेक्ट काम करता है। तो आपने अगर screen on timing bug fix का वीडियो नहीं देखा है तो देख लेना। यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको ड्यूरेशन देखने को मिलता है जो कि फोर्टीन आवर्स फोर्टी थ्री मिनट यानी फिफ्टीन आवर्स के आसपास का है।
Battery ड्रेन आपको यहाँ पे दिखाई देता है 95 यानी 14 आवर्स के अंदर 95% बैटरी ड्रॉप हुआ है। और यहाँ पे आपको दिखाई देता है एक्टिव ड्रेन और साथ साथ यहाँ पे ड्यूरेशन दिखाई देता है कि कितना देर हमारा स्क्रीन है जो ऑफ रहा है, जो कि फाइव आवर्स फोर्टी थ्री मिनट यानी सिक्स आवर्स के आसपास है। और स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप जो हुआ है वो है थ्री परसेंट, यानी करीब करीब यहाँ पे छः घंटे के अंदर थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप हुआ है स्टैंड बाई में, जो कि सही है और बेटर है। और अगर हम इस स्क्रीन ऑन टाइमिंग की बात करें ना तो पिछले वाले अपडेट से ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव्ड है, बट मैं फाइनल वीडियो में इसका हैवी टेस्टिंग भी करूँगा क्योंकि ये बिल्कुल ही लाइटर टेस्टिंग था जिसमें मैंने यहाँ पे आपको ये जो स्क्रीन ऑन टाइम बताया है। अभी हैवी टेस्टिंग भी होगी और उसमें भी देखते हैं, लेकिन हाँ जैसा ही कहा ना कि आपका फ़ोन हीट होता है तो बैटरी ड्रॉप होगा, नॉर्मल रहता है तो बैटरी थोड़ा आपको अच्छा मिलेगा। तो ये डिपेंड करता है आपके बेसिक यूजेज और नीड के ऊपर कि किस तरीके से आप फ़ोन यूज कर रहे हो और किस इन्वायरमेंट में यूज कर रहे हो। अब बात करते हैं यहाँ पे हमारा है जो रिबूट टाइमिंग का कि क्या कुछ देखने को मिलता है। तो सिंपल हम अपने फ़ोन को कर लेते हैं सबसे पहले स्विच ऑफ और पावर हटा देते हैं। फ़ोन हमारा ऑफ हो चुका है। अब मैं यहाँ पे पावर बटन प्रेस करूँगा और यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक, तो जैसे यहाँ पे लाइट ऑफ होगा यहाँ पे हम ऑन कर देंगे। देखते हैं कितना सेकेंड ये लेता है बूट होने में। तो यहाँ पे भाई एक आध सेकेंड समझ लो कि प्ले और पॉज करने में तो करीब करीब यहाँ पे 19 सेकेंड के आसपास का टाइम लगा है बूटिंग का, जो कि पहले से काफ़ी हद तक कम है और सही है। और हम पिछले से पिछले अपडेट की बैटरी चार्जिंग टाइमिंग की बात करें तो वो था हमारा 49, उसके बाद ये वन सिक्स के आसपास गया और अभी 55 के आसपास गया, जो कि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो होता रहता है इन्वायरमेंट के हिसाब से। और स्क्रीन ऑन टाइमिंग की बात करें जो कि लास्ट अपडेट का था तो वो है फोर आवर्स फिफ्टी एट मिनट का, जो कि हैवी यूजेज पे था। अभी मैंने लाइटर यूज किया है ना तो हैवी फाइनल में मैं आपको दूंगा। और ये है हमारा 14.0.4, लेकिन जो 14.0.3 पहला अपडेट था और ये है हमारा स्क्रीन ऑन टाइमिंग पिछले से पिछले अपडेट, यानी कह सकते हो कि MIUI 14 का पहले अपडेट का, जहां पे आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिलता है थ्री आवर्स सेवन मिनट का, जो कि हैवी यूजेज पे था। यानी पिछले वाले अपडेट में थोड़ा सा इंप्रूव हुआ था और इस वाले अपडेट में और ज़्यादा इंप्रूवमेंट है जो हमें देखने को मिला है। और हाँ, पिछले टाइम मैंने यहाँ पे लाइटर यूज भी किया था, तो लाइटर यूज का स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखते हैं, क्योंकि इस बार करीब करीब 14 से 15 आवर्स के आसपास का स्क्रीन ऑन टाइमिंग आया है इस बार के अपडेट में। लेकिन जो हमारा लास्ट अपडेट था 14.0.4, उसके अंदर हमें जो स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिला था वो है टेन आवर्स फोर्टी वन यानी इलेवन आवर्स के आसपास। तो यहाँ पे चार से पाँच घंटे यानी फोर से फाइव आवर्स का एक्स्ट्रा स्क्रीन ऑन टाइमिंग मिला है सेम लाइटर यूजेज पे, और रियली में बैटरी इंप्रूव हुआ है, तो आपको भी इंप्रूवमेंट देखने को मिलने वाला है। यानी अभी तक जितने भी टेस्टिंग रिजल्ट सामने आ रहे हैं उन सभी से यही पता चलता है कि भाई इस बार का जो बैटरी है हमारा बेटर हुआ है इस लेटेस्ट अपडेट के अंदर। बट देखते हैं फाइनल कंक्लूजन में कुछ और इशूज वगैरह एक्स्ट्रा निकल के आते हैं या फिर नहीं आते। और ये टोटल बैटरी के बारे में जो डिटेल मैंने आपके साथ शेयर किया, आप इससे संतुष्ट हो या नहीं, सेटिस्फाइड हो या नहीं, कमेंट जरूर करना और जल्दी full review मिल जाएगा। तो वेट करें और चैनल पर आए तो सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.